Hey guys, hope कि आप सभी लोग ठीक होंगे, सुरक्षित होंगे, सेफ होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। आज हम बात करने वाले Carriers और Carriers में एक स्पेसिफिक टॉपिक्स के ऊपर, करियर आफ्टर CSIR, कि CSIR के बाद आप क्या कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं, उसमें क्या क्या चीजें, थोड़ी सी इन डेप्थ एनालिसिस के साथ भी हम बात करने वाले हैं। फिलहाल के लिए जब हम बात करते हैं कि हमारे पास CSIR के ऊपर आज मैं जुड़ा हूं बात करने के लिए कि what are the careers after C S I R, ये सवाल आ जाता है कि CSIR के बाद आपका आखिर करियर क्या है, क्या करेंगे आप। एक छोटा सा वीडियो मैंने बनाया भी था, उसमें थोड़ा सा ओवरव्यू दिया था, उन्हीं को थोड़ा सा और आगे इलैबोरेट करेंगे हम। मेरा नाम आप लोग जान ही रहे होंगे, that is virendra Singh. ठीक है, शुरुआत करते हैं। सो, खोज रहे हैं जॉब मिलेगा, नौकरी मिलेगी, क्या होगा क्या नहीं होगा, इसके ऊपर बात करते हैं। एक स्टीफन हॉकिंग साइंटिस्ट थे जिनके बारे में आपने सुना होगा, इन्होंने एक छोटी सी चीज बोली थी, या छोटी सी चीज लेकिन इतनी इंपॉर्टेंट थी, intelligence is the ability to adopt the changes. Intelligence is the ability to adopt the changes. ठीक है ना, इंटेलिजेंस क्या होता है, जो चेंजेस होते हैं उनको अडॉप्ट करना होता है। जैसे कि पेंडेमिक के बाद CSIR में चेंजेस है, चीजें हैं, अगर आप चेंजेस को अडॉप्ट कर पा रहे हैं तो बहुत बढ़िया है। दूसरा, nothing is better than the reading and gaining more and more knowledge. Read करना, बार बार और ज्यादा नॉलेज पाना, इससे अच्छी चीज कुछ नहीं है। और C S I R NET qualified candidate can surely relate to this particular quotes. जितने भी एस्पिरेंट्स होंगे ना, इस कोट से रिलेट कर पा रहे हो, qualified non qualified as well. Now एक ब्रेव नोबेल लॉरेट मलाला, आपने सुना होगा, है ना, मलाला यूसुफज़ई, इन्होंने बोला था कि one child, one teacher, one book and one pen. Malala एक बहुत ही यंग ऑरेट्स में से थी, वन ऑफ the youngest कह सकते हैं। ठीक है, एक बच्चा, एक टीचर और एक बुक और एक पेन डिफरेंस क्रिएट कर सकता है। ठीक है, टीचर और स्टूडेंट्स मिलके ही डिफरेंस क्रिएट करते हैं, उसके ऊपर उन्होंने बात करी थी। फिलहाल हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस है CSIR करने के बाद, उसके ऊपर बात करते हैं। ये मैंने कोर्स इसलिए बताया कि आपको पता चल जाए कि हम किस फील्ड से रिलेटेड बात कर रहे हैं। पहला है P H D in India, you can do P H D in India अगर आप CSIR क्रैक कर सकते हैं। दूसरा P H D in abroad, abroad कर सकते हैं। तीसरा टीचिंग प्रोफेसरशिप या assistant lecturership. Fourth scientific officers. Fifth corporate firms. Sixth that is public sectors and P S Us जो होते हैं undertakings. Seventh scientific laboratory technicians. Eighth that is junior research fellowship that is related to the P H D. And इसके अलावा जब हम बात करें, जरा समझिएगा, ठीक है, ठीक है, ओके। तो जूनियर रिसर्च फेलोशिप पे थे हम। इसके बाद <clears throat> entrepreneur भी बन सकते हैं। टेंथ, आप खुद के लिए अपनी लेबोरेटरीज बना सकते हैं और पर्सनल ग्रोथ तो है ये। देख सकते हैं कि कितने इंपॉर्टेंट जो है वो ये सारे बेनिफिट्स हैं CSIR qualify करने के। P H D in India, abroad, teaching professorship, scientific officers, private corporate firms, public sectors, teaching laboratory technicians, junior research fellowship, entrepreneur and this and this this. सबसे पहले बात करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। The first one, P H D in India. बात करें तो पीएचडी इन इंडिया में जो एक इंपॉर्टेंट चीज है दैट आप as a C S I R candidate अगर आप आते हैं तो आपको लगभग पांच इयर्स तक जो है वो फेलोशिप मिलती है, और फेलोशिप लगभग इकतीस हजार और पैंतीस हजार मिलती है, जैसे मैंने बात किया था। इसके बाद होता है कि in fact nowadays lot of institutes and universities had a made C S I R NET qualifications mandatory to apply for the P H D positions. कई जगहों पे जो है पीएचडी पोजीशंस के लिए जो है मैंडेटरी कर दिया गया है कि आपको अगर जब CSIR है तभी आप पीएचडी कर पाएंगे। याद रहे कि thirty first thousand plus H R A जो होता है वो जेआरएफ की फेलोशिप होती है फर्स्ट टू इयर्स के लिए, और thirty five thousand plus H R A होता है एसआरएफ की फेलोशिप जो होती है वो थ्री इयर्स के लिए। तो जेआरएफ के थ्रू जो है आप पीएचडी अप्लाई कर सकते हैं और कुछ इस तरीके की फेलोशिप्स आती हैं। दूसरा है पीएचडी इन अब्रॉड, जिसके ऊपर चर्चा करने की कोशिश करें तो क्या कंडीशन होता है that a lot of genius students, scientists and renowned scientists positions well known international universities जैसे Max Planck, McGill, Cornell and Oxford universities and many more, ये सभी कहां से हैं? इंडिया से हैं। मतलब not all but mostly they are aware of C S I R NET examinations and hence if you qualified the C S I R NET examinations, तो C S I R NET candidates जो है बेटर अपॉर्चुनिटी मिलती है कि अच्छा आप ये क्वालिफाई किए तो वो आपको बुला सकते हैं। तो चांसेस have increased या एडवांटेज ऑफ गेटिंग सेलेक्टेड, आप अपने रिज्यूमे में अपने चीजों में मेंशन करते हैं तो वो आपको ले सकते हैं। फेलोशिप जनरली जो अब्रॉड में मिलता है that amount varies approximately two thousand euros और डॉलर्स नियरली पर मंथ। ठीक, नेक्स्ट टीचिंग और प्रोफेसरशिप्स, इसमें भी आप जा सकते हैं। इसमें क्या क्या कर सकते हैं आप, that specifically अगर हम बात करें तो सही, मैं बस आ ही रहा था दस मिनट में, ठीक है। हाँ, चाय बनाए हैं आप? तो दस मिनट में आता हूँ तब पी लेता हूँ, बस मेरी लास्ट रिकॉर्डिंग है, दस मिनट और लगेगा, आता हूँ मैं वहीं बैठ जाता हूँ ना, ठीक है। पानी दे दीजिए बस हमको ही सामने, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
Third point, teaching professorships या असिस्टेंट लेक्चररशिप्स जिसको हम बोलते हैं। इसमें एक पॉइंट आ जाता है जिसको हम बोलते हैं in many of the renowned institutions and universities C S I R NET is mandatory for qualifying the teaching positions. कई जगहों पे मैंडेटरी कर दिया था, लेकिन हालांकि अब धीरे धीरे हटा रहे हैं, बट वो अलग बात है। According to the latest uh, notice which is issued by the Indian government, it is mandatory to have a P H D degree, जो कि अब जो है ये कैंसिल आउट हो चुका है। पहले का था इंफॉर्मेशन की पीएचडी डिग्री जो है वो होनी चाहिए, लेकिन अभी क्या है कि इन्होंने ये हटा दिया कि आप बिना पीएचडी के भी जो है असिस्टेंट प्रोफेसर बन सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या आ जाता है, पीएचडी होने का एक एडवांटेज ये होता है कि आप प्रोफेसर्स बन मतलब प्रमोशंस जो है वो आपका नहीं रुकता, ठीक है ना। इसके अलावा जब हम बात करते हैं तो लगभग पे स्केल्स जो है ये सैंतीस हजार से सड़सठ हजार है, और जो लगभग एक लाख इकतीस हजार तक यूजीसी सेवेंथ पे गाइडलाइन से जो है आप देख पा रहे होंगे। ये थर्ड इंपॉर्टेंट फील्ड था, ठीक है। एक था साइंटिफिक ऑफिसर्स वाला फील्ड। ये कौन सा फील्ड था? टाइफर है, बार्क है, एमटेक है, N B R I, C S I R, D B T, D R D O, S R L, C P R I. These reputed organizations also give their higher importance to C S I R NET qualified candidates for their positions, so you can apply in those fields as well. Scientific B, C, D, E, F, G अलग अलग ऑफिसर्स के पोस्ट आते हैं और उनके अलग अलग पे स्केल्स होते हैं और ग्रेड पे होते हैं। ऑल्दो इनमें अलग अलग कंडीशंस और भी जुड़ते हैं तो वो भी आपका चलेगा। फिफ्थ जो कैटेगरीज है वो प्राइवेट कॉर्पोरेट फर्म्स की है। कॉर्पोरेट फर्म्स में भी आप जुड़ सकते हैं। Private corporate firms like Novartis, Lupin, G S K, Doctor Reddy's, Thermo Fishers etcetera. They are the some of the leading life science companies जो कि आपको C S I R NET के बेसिस पे जो है प्रायोरिटाइज कर सकती है और जो है पोजीशंस दे सकते हैं, तो आप इनका भी यूज कर सकते हैं। Indian cities like Bangalore and Hyderabad is a hub for wide, wide range of life science and pharmaceutical companies. You can go for that, you can apply, you can join those particularly companies. हालांकि एक एडवांटेज मिलेगा, डायरेक्टली आपको एडवांटेज नहीं मिलता, लेकिन if C S I R qualified C S I R candidates give the impressions, एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करते हैं, क्योंकि कैंडिडेट नॉलेजेबल है, तो वो जो है चांसेस ऑफ बीइंग सेलेक्टेड बढ़ जाता है। एक और है पीएसयूज, पब्लिक सेक्टर्स या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जिसकी हम बात करते हैं। पीएसयूज के ऊपर अगर हम बात करें तो इसमें क्या कंडीशंस फुलफिल हो जाता है। कंडीशंस के ऊपर public sector companies like Indian Oil Corporations, Bharat Heavy Electricians B H E L, O N G Cs, National Thermal Power Corporations, Coal India, gas authorities, ये सब जो है आपके कई सारे कह, कह सकते हैं कि स्टूडेंट्स को लेते हैं जो नेट क्वालिफाइड है, तो आप इनमें भी अप्लाई कर सकते हैं। Although career opportunities are less here.
थोड़ी सी कम होती है क्योंकि ज्यादातर ये टेक्निकल फील्ड वाले बंदों को लेते हैं, Lifescience को थोड़ी सी, लेकिन फिर भी अपॉर्चुनिटीज हैं। साइंटिफिक लेबोरेटरी टेक्नीशियंस में भी जा सकते हैं। इसके ऊपर जब हम बात करेंगे तो साइंटिफिक लेबोरेटरी टेक्नीशियंस में scientific laboratory technicians work as a skilled workers having the immense knowledge about the diagnostic test, mechanical aspects of the instruments, cell biology experiments, molecular biology experiments, et cetera. So such job profiles are present within the biological fields, chemical fields, physical fields. You can join those particular laboratory technicians and you can earn well as good. You can apply without C S I R NET too. Okay. Next, J R F. P H D में J R F, J R F के साथ P H D कर भी सकते हैं और J R F करने के बाद P H D नहीं भी कर सकते। मतलब कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स और यूनिवर्सिटीज होते हैं जहाँ पे जूनियर रिसर्च फेलोशिप सिर्फ तीन सालों के लिए ही होता है और उतना करके आप छोड़ देंगे, P H D करने की जरूरत नहीं होती। वहां पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं एज अ J R F. यहाँ पे जब बात करें तो if you want to start your career in the research field, you can think about the joining research laboratories after C S I R NET J R F as a J R F post. याद रहे every year there is a many institutions open for J R F only, ठीक है ना, not for P H D S R F as well. You can join those J R F as well. Prestigious institutes like D R D O, C F T R I, I S E R, I S C B, NIPER and lots of institutes are there. Fellowship वही होता है जो J R F का, thirty one thousand plus H R F और J R F। अगर आप इंप्रूव करेंगे तो लगभग thirty five thousand plus H R F और S R F, ये S R F होगा, not J R F, right? ठीक है, चलो इसके बाद नाइन्थ है, एंटरप्रेन्योर बन सकते हैं। कुछ नहीं करना है, अपना बॉस बन जाओ। और अपना बॉस बनने के लिए क्या करना है आपको, that BIRAC, Biotechnologies Industries Research Assistant Council is one of the very unique ventures set up for the Department of Biotechnologies, Government of India, with an aim to ignite the enormous life science entrepreneurs and hence supporting many startups. So you can join. This is one through schemes like Biotechnology Ignition Grant, which supports them with the fifty lakh of rupees. आपके आइडिया में दम है, लेके जाइए, फंडिंग्स मिलने के चांसेस है। Small Business and Industries Initiatives, Biotechnologies Industry Partnership Program, D S T, Government of India, बहुत सारे ऐसे स्कीम्स लेके आते रहते हैं जो नए आइडियाज को सपोर्ट करते हैं। You can join them, ठीक है। So the tenth one, that establish your own laboratories. आप अपनी लैबोरेटरीज भी बना लीजिए भैया, क्या दिक्कत है, जाइए अपने लैब्स क्रिएट करिए, आपने सीखा हुआ। If you are interested to want to establish your own laboratories, you need to you need to apply and get permission to government of authorities. लीजिए, you need to follow the guidelines and instructions, ठीक है।
उसके बाद the earnings here are according to your own research potentials. Several research grants are provided by the projects and government as well. ये भी कर सकते हैं। इलेवेंथ that is, अगर इन सभी से नहीं है तो पर्सनल ग्रोथ तो होगा, कॉन्फिडेंस तो आएगा। If you qualify this exam, it will it will boost your confidence, big sense of achievement and driving force to progress the knowledge wise. As the exam is considered as one of the most crucial and golden step in any life, life science students, qualifying it is equivalent to achievable degree in life sciences. इसको qualify करना अपने आप में एक डिग्री जैसा माना जाता है। तो that's the case. So careers of after C S I R में मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। लगा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और कुछ और टॉपिक्स पे बात करना चाहते हैं तो वो भी बताइएगा। मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and all the best.